हेलो एवरीवन, कैसे हैं दोस्तों आप सब? आशा करता हूं कि आप सब आराम से होंगे और आपका समय बड़े अच्छे से कट रहा होगा। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं आपके लिए शिक्षण संग्रह मॉड्यूल भाग पाँच में वर्णित बच्चों में जीवन कौशल का विकास कैसे करें, कौन-कौन से ऐसे जीवन कौशल हैं जो मॉड्यूल में दिए गए हैं और उन जीवन कौशल को विकसित कैसे करें बच्चों में, उसके लिए क्या तरीके हैं, आइए हम सब जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। और यदि आप वीडियो पर नए हैं तो पहले चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे चैनल के जो है प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, वहाँ आपको डिपार्टमेंटल प्लेलिस्ट मिलेगी, वहाँ आपके लिए बहुत सारी आवश्यक चीज़ें हैं, बहुत सारी वीडियोज़ हैं, वहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि कौन-कौन से ऐसे जीवन कौशल हैं जो बच्चों के अंदर हमें विकसित करना है। ज़रूरी रूप से बच्चों के अंदर ये कौशल होना चाहिए और साथ-साथ में बच्चों के साथ-साथ ये शिक्षक के अंदर भी जो है ये कौशल होने चाहिए। तो हमें देखना है कि क्या हमें ये कौशल मालूम थे कि नहीं मालूम थे और इसको हम कैसे विकास कर सकते हैं। तो ये है शिक्षण संग्रह मॉड्यूल का भाग पाँच। तो आइए हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि बच्चों में जीवन कौशल का विकास कैसे करें और कौन-कौन से जीवन कौशल हैं। हाँ दोस्तों, तो देखिए ये है जीवन कौशल जो मॉड्यूल्स में दिए गए हैं और हमें जो है ये सारी जो है गुण बच्चों के अंदर विकसित करने हैं। पहला है क्रिटिकल थिंकिंग यानी समालोचनात्मक सोच, दूसरा है क्रिएटिव थिंकिंग यानी सृजनात्मक सोच, तीसरा है डिसीजन मेकिंग निर्णय लेना, चौथा है प्रॉब्लम सॉल्विंग यानी समस्या का समाधान करने का गुण बच्चों के अंदर कैसे आए। फिर आता है इफेक्टिव कम्युनिकेशन यानी प्रभावी संप्रेषण, बच्चों के अंदर प्रभावी संप्रेषण का गुण हमें विकसित करना है। फिर है इंटरपर्सनल रिलेशनशिप, इंटरपर्सनल रिलेशनशिप का मतलब पारस्परिक अंतर संबंध, ये जो है जीवन कौशल है, इसको भी हमें बच्चे के अंदर विकसित करना है। सेल्फ अवेयरनेस, स्वजागरूकता। नेक्स्ट है एम्पैथी यानी समभाव, समान भाव, ठीक है। नेक्स्ट है stress control, coping with stress यानी तनाव पर नियंत्रण। तो ये जीवन कौशल है, इसे हमें अपने अंदर भी विकसित करना है, बच्चों के अंदर भी विकसित करना है। फिर नेक्स्ट है emotional control, coping with emotions यानी भावनाओं पर नियंत्रण। तो ये जीवन कौशल है। मैं आपको कुछ और जीवन कौशल के बारे में बताने चल रहा हूँ। देखिए इसमें से कुछ जीवन कौशल ये भी हैं: स्वावलंबन, समस्या समाधान, ज्ञानार्जन की प्रवृत्ति, कुशाग्रता, चातुर्यता, मधुरभाषीपन, सहयोगपूर्ण भावना, अन्वेषणात्मक दृष्टिकोण, स्वस्थ दिनचर्या, अन्वेषणात्मक दृष्टिकोण, रचनात्मक सोच, प्रभावशाली बोलचाल, अंतर व्यक्तिगत संबंध, संतुलन, संवेदना, आत्मबोध, संवेग संयोजन, यानी ये सभी जो है जीवन कौशल हैं जिनका विकास हमें बच्चों के अंदर करना है। तो आइए देखते हैं कि इन गुणों का विकास हम बच्चों के अंदर कैसे करेंगे। देखिए, हम सभी भलीभांति अवगत हैं कि शिक्षा व्यक्तित्व विकास का सशक्त माध्यम है, जिसके द्वारा बच्चा जीवन की विभिन्न परिस्थितियों में सटीक निर्णय लेने, अपने प्रति जागरूक रहने जैसे तमाम कौशलों से परिचित होता है। ये कौशल उसके जीवन को सुगम बनाते हैं, इसलिए इन्हें जीवन कौशल कहा जाता है। जीवन कौशल का विकास कैसे? यानी हर विषय अपनी प्रकृतिगत विभिन्नता रखता है, लेकिन अलग-अलग तरीकों से बच्चों में यह जीवन कौशलों के विकास में भी सहायक होता है। अतः किसी भी विषय के शिक्षण के दौरान बच्चों में इन जरूरी कौशलों के विकास हेतु आवश्यक होगा कि हम विषयवार शिक्षण योजना बनाते समय उन जीवन कौशलों का चिन्हांकन अवश्य करें जो संबंधित प्रकरण में समाहित है। शिक्षण के दौरान प्रकरण में समाहित जीवन कौशलों को बच्चों से चर्चा, उदाहरण, प्रसंग आदि के द्वारा प्रमुखता से उभारा जा सकता है। बच्चों को ऐसे प्रसंग सुनाना जो कि किसी खास जीवन कौशल पर केंद्रित हो, इसके उपरांत बातचीत द्वारा उस जीवन कौशल को उभारना। फिर बच्चों से ऐसे अनुभव सुनना जिनमें उनके द्वारा इन जीवन कौशलों में से किसी एक का परिचय दिया गया हो। और नेक्स्ट है बच्चों को पाठ्य सामग्री देकर उसमें जीवन कौशल ढूंढवाना, ऑडियो सुनाकर अथवा वीडियो दिखाकर उस पर बातचीत करना और जीवन कौशल को ढूंढवाना। फिर नेक्स्ट है रोल प्ले कराकर उनमें निहित जीवन कौशलों पर चर्चा कराना। दैनिक समाचार पत्र से उन महा महत्वपूर्ण समाचारों को चुनना जिनमें इन जीवन कौशलों को स्पष्टता रेखांकित किया गया हो। इन खबरों को बच्चों के छोटे समूह बनाकर देना और जीवन कौशल ढूंढवाना। तो मित्रों, इस तरह से जो है आप बच्चों के अंदर जीवन कौशल का विकास कर सकते हैं। जीवन कौशल का विकास बच्चे के अंदर जब आप करेंगे तो वही बच्चा जो है आपके सामने, आपके साथ अच्छा व्यवहार करेगा और उसके अंदर एक निखार आ जाएगी। तो मित्रों, आशा करता हूँ जो है कि आप लोग जो है इसमें जो कुछ भी लिखा गया है उसको आप फॉलो करेंगे और मेरा वीडियो आप पसंद करेंगे। अगर मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मित्रों। इस वीडियो में मैं इतना ही, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में और कुछ अच्छी चीज़ें लेकर के आपके लिए आ रहा हूँ। तब तक के लिए नमस्कार।